दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे टॉपिक पे डिस्कशन करने जा रहे हैं जो यूपीएससी का one of the favourite topic है। बहुत सारे क्वेश्चंस इस TempleArchitecture से यूजुअली हमारे प्रीलिम्स और मेंस दोनों में आते हैं। वैसे टेम्पल्स की बात करें तो हमारे दिमाग में सबसे पहले ये सवाल आता है कि ये टेम्पल का कॉन्सेप्ट आखिरकार ओरिजिनेट ही कैसे हुआ होगा, कौन से वो फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से TempleArchitecture में हम लोगों ने ग्रेजुअल डेवलपमेंट देखना स्टार्ट किया, TempleArchitecture के डिफरेंट फॉर्म्स और उनके बीच सिमिलैरिटीज और डिसिमिलैरिटीज हैं क्या, इन सारे सवालों के जवाब आज हम इस वीडियो में फाइंड आउट करेंगे और इस यूपीएससी के कॉम्प्लेक्स से टॉपिक को इजी लैंग्वेज में एनिमेशन के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। टेम्पल कंस्ट्रक्शन की हिस्ट्री ना भले ही बहुत पुरानी हो, लेकिन एक सच्चाई ये भी है कि एंशिएंट टाइम में टेम्पल या प्लेस ऑफ वर्शिप जैसा कोई कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट ही नहीं करता था। अब आप ना इंडस वैली सिविलाइजेशन का एग्जांपल देख लो। इंडस वैली सिविलाइजेशन के एक्सकवेटेड साइट्स में कहीं से भी हमें टेम्पल्स या किसी दूसरे तरह के रिलीजियस स्ट्रक्चर्स का कोई एविडेंस मिलता है क्या? बिल्कुल भी नहीं। हिस्टोरियंस का तो ये भी मानना है कि उस समय रिलीजन का कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट ही नहीं करता था। आप बोलोगे सर क्या बात कर रहे हो, हमने देखा है। लेकिन हाँ, यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि इंडस वैली के लोग नेचर वर्शिप में बिलीव जरूर रखते थे। दरअसल रिलीजियस स्ट्रक्चर का प्रीडिसेसर नेचर वर्शिप को ही माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि एंशिएंट टाइम में जब ह्यूमंस धीरे-धीरे एक जगह पर सेटल्ड होना या फिर अपनी एक स्टेबल लाइफ जीना शुरू करते हैं, तब उनके लाइफ में नेचर का बहुत ज्यादा रोल रहता है। वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, एनिमल रियरिंग से रिलेटेड है, लेकिन इसके साथ-साथ ऐसे बहुत सारे डिजास्टर्स बोल सकते हैं, नेचुरल डिजास्टर्स बोल सकते हैं, बहुत ज्यादा वेदर चेंजेस उनको हमेशा सताता भी था और उससे उन्हें डर लगने लगा। और जब इस डर का उनको कोई रीजन नहीं मिला तो अपने इसी फियर को दूर करने के लिए उन्होंने नेचर को वर्शिप करना शुरू कर दिया, जो बाद में जाकर आइडल वर्शिप और दूसरे फॉर्म्स में हम लोग देखते हैं। नेचर वर्शिप को सस्टेन करने के उद्देश्य से इसमें धीरे-धीरे ग्रेजुअल चेंजेस लाए गए और इसी तरह से बहुत सारे डीटीज एग्जिस्टेंस में आए। जैसे-जैसे डीटीज का नंबर बढ़ते हुए हमें दिखाई देता है, वैसे-वैसे ह्यूमंस को पूजा पाठ करने के लिए एक डेडिकेटेड स्पेस की जरूरत पड़ने लगी और ऐसे में प्लेसेस ऑफ वर्शिप यानी टेम्पल्स की शुरुआत हुई। इनिशियली तो नेचुरल प्लेसेस जैसे कि केव्स वगैरह है ना, इनको ही रिलीजियस प्लेस के रूप में पूजा पाठ के लिए यूज करने लगे हम। लेकिन फिर बाद में हम लोगों ने कुछ मैन मेड स्ट्रक्चर्स भी बनाया, उनका जरूरत भी महसूस होने लगा फिर धीरे-धीरे हमें। और इसी तरीके से ग्रेजुअली हम लोग देखते हैं कि टेम्पल्स एज ए architecture हमारे सामने आता है। Origin of TempleArchitecture.
इंडिया में ब्राह्मणिकल TempleArchitecture की शुरुआत फिफ्थ सेंचुरी बीसीई में माना जाता है, मतलब कि आज से लगभग लगभग तीन हजार साल पहले। लेकिन उससे पहले ही बुद्धिस्ट और जैन श्राइन्स बनाए जाने लगे थे। फिफ्थ सेंचुरी बीसीई में बनाए गए टेम्पल्स को अर्ली टेम्पल्स कहा जाता है और इनका स्ट्रक्चर बाद के इलेबोरेटेड टेम्पल्स के कंपैरिजन में काफी प्रिमिटिव था। बहुत पुराने जमाने के बिल्कुल बेसिक स्ट्रक्चर के ये टेम्पल्स थे। इंडिया के ये ओल्डेस्ट टेम्पल की बात करें तो बिहार में लोकेटेड मुंडेश्वरी टेम्पल इंडिया का ओल्डेस्ट टेम्पल माना जाता है। हालाँकि कुछ हिस्टोरियंस का ये भी मानना है कि भीतर गांव जो यूपी में है वहां पर लोकेटेड विष्णु टेम्पल इंडिया का सबसे पुराना सर्वाइविंग टेम्पल है जिसे गुप्ता पीरियड में बनाया गया था। खैर, इससे पहले कि हम और आगे बढ़े और टेम्पल्स के डिफरेंट फॉर्म्स को देखें, आइए सबसे पहले टेम्पल्स की बेसिक स्ट्रक्चर को समझने का कोशिश करते हैं। एक हिंदू या ब्राह्मणिकल टेम्पल के फोर मेजर पार्ट्स होते हैं। सबसे पहला यहां पर आपको गर्भगृह दिखेगा, उसके आगे आप ऐसे थोड़ा सा देख रहे हैं तो ये मंडप वाला एरिया है। फिर जहां पर आपने गर्भगृह देखा है उसके ऊपर आपको एक शिखर दिखता है और जो आपका मंडप है उस वाले जगह पर आपको कहीं ना कहीं वाहन दिखता है। अब इनको एक एक करके डिटेल में समझते हैं। देखो, मंदिर के इनर प्लेस को, जो सबसे अंदरूनी हिस्सा, जो एक कमरा नुमा एक स्ट्रक्चर होता है, उसको हम लोग गर्भगृह कहते हैं। संस्कृत में गर्भ का मतलब होता है वोम्ब, आप सबको पता होगा, और गृह का मतलब होता है रूम। तो गर्भगृह का मतलब टेम्पल का इनर एक स्ट्रक्चर है जिसको इंग्लिश में हम लोग सैंक्टम सैंक्टोरम के नाम से जानते हैं। ये किसी भी टेम्पल का सबसे सैक्रेड पार्ट होता है। क्यों? क्योंकि यही वो प्लेस है जहां पर हम लोग आइडल को प्लेस करते हैं। देवी देवताओं की जो मूर्तियां होती हैं उनको यहीं पर हम लोग प्लेस करते हैं। तो वो जिस रूम में रखते हैं, आप समझिए उसी रूम को हम लोग क्या बोलते हैं, गर्भगृह। जैसा कि अभी हम लोग बात कर रहे थे सैंक्टम सैंक्टोरम का, ये वैसे तो एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है होली ऑफ द होलीएस्ट। आसान भाषा में समझे तो ये मंदिर का सबसे पवित्र पार्ट होता है जहां पर लोग मंडप के थ्रू इंटर करते हैं। ठीक है, अब मेन एंट्रेंस से गर्भगृह तक जाने वाले रास्ते को हम लोग मंडप कहते हैं। और यूजुअली ना आप देखोगे कि ये शेल्टर्ड होता है, मतलब ढका हुआ होता है। इसे शेल्टर्ड इसलिए बनाया जाता है ताकि जब भी भीड़ ज्यादा हो, लोग ज्यादा वर्शिप करने के लिए टेम्पल में आ रहे हैं, तो जो डिवोटीज हैं यहाँ टेम्पल के गर्भगृह में एंटर करने के लिए जमा हो सके, इकट्ठा हो सके। इंडियन टेम्पल्स में गर्भगृह के ठीक ऊपर लोकेटेड ये जो राइजिंग पार्ट होता है माउंटेन जैसा, इसको हम लोग शिखर बोलते हैं। दोस्तों यहाँ पर ना ध्यान देने वाली बात यह है कि नॉर्थ इंडिया टेम्पल्स में ये जो राइजिंग पार्ट बिल्कुल हिमालय जैसा दिख रहा है, इसको हम लोग शिखर कहते हैं। लेकिन वहीं अगर हम लोग साउथ इंडिया की तरफ देखेंगे तो साउथ इंडियन पार्ट में इसी राइजिंग पार्ट को हम लोग विमान कहते हैं। ठीक है, तो मतलब यह है कि शिखर और विमान टेक्निकली एक ही चीज है, लेकिन इनकी स्टाइल और स्ट्रक्चर अलग-अलग होते हैं। शिखर राइजिंग स्ट्रक्चर की तरह दिखता है, तो विमान कई सारी स्टोरीज से बने पिरामिड की तरह अपीयर होता है।
शिखर के बाद अब बात करते हैं वाहन की। TempleArchitecture में वाहन का मतलब होता है कि उस टेम्पल में जो भी डीटी हैं, मतलब जो भगवान या फिर जो भी देवी या देवता बैठे हुए हैं, उनकी सवारी क्या है, उनका व्हीकल क्या है, इंडियन स्क्रिप्ट क्या है। इंडियन स्क्रिप्चर के अकॉर्डिंग हर भगवान देवी देवताओं के लिए अलग वाहन होता है। हर डीटी का अपना एक वाहन है और जिसे टेम्पल के या तो शिखर पर हम माउंट कर देते हैं या फिर कुछ मंदिरों में आपको वो मंडप वाले प्लेस पर भी दिख जाता है। शिखर पर जो हम लोग वाहन देख रहे थे ना, उसके साथ ही दो और स्ट्रक्चर भी शिखर के पार्ट होते हैं, जिन्हें हम लोग अमलक और कलश बोलते हैं। ये दोनों स्ट्रक्चर नगर स्टाइल यानी नॉर्थ इंडियन टेम्पल्स के फीचर्स हैं। अमलक यहां पर जो हम बात कर रहे थे, ये स्टोन से बना एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम लोग शिखर के ऊपर माउंट करते हैं। वहीं कलश जो होता है वो अमलक के ऊपर सेट किया जाता है और ये टेम्पल्स का टॉप मोस्ट पार्ट होता है। कलश जैसा कि हम लोग अपने आम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं, ये कुछ और नहीं बल्कि स्मॉल पॉट की तरह दिखने वाला एक स्टोन स्ट्रक्चर होता है। तो दोस्तों यहां तक हमने एक टेम्पल के बेसिक स्ट्रक्चर को देखा। आइए अब इंडियन टेम्पल्स के क्लासिफिकेशन को भी समझते हैं। इंडिया में TempleArchitecture को तीन मेजर स्कूल्स में डिवाइड किया जाता है। ये कौन-कौन से हैं? इसमें से सबसे पहला ये नगर स्टाइल का है, Nagara style of temple architecture. जितने भी नॉर्थ इंडिया के मोस्ट ऑफ द टेम्पल्स है ना, वो इसी मॉडल पर या फिर वो इसी स्ट्रक्चर के अंदर बनाए गए। दूसरा आप यहां पर देख सकते हैं Dravid school of temple architecture, जो सदर्न इंडिया के TempleArchitecture का डिस्टिंक्ट स्टाइल रिप्रेजेंट करता है। और तीसरा आप यहां पर वेसरा स्टाइल ऑफ architecture को देख सकते हैं, जो कि अपने नगर और द्रविड़ स्कूल्स का हाइब्रिड फॉर्म माना जाता है। इस स्कूल के टेम्पल्स आपको डेक्कन रीजन में देखने को मिलेंगे। तो आइए अब इनको एक-एक करके हम समझने की कोशिश करते हैं। Nagara style of temple architecture, जैसे कि अभी हमने थोड़ी देर पहले बताया कि नदर्न इंडिया के TempleArchitecture को Nagara style of temple architecture कहा जाता है। इस स्कूल के टेम्पल्स को जनरली एक एलिवेटेड स्टोन प्लेटफॉर्म पर बनाया जाता है, मतलब कि अंदर जाने के लिए आपको कई सारी सीढ़ियां चढ़नी पड़ती होंगी। आप लोग इसको अपने बिल्कुल नॉर्मल लाइफ से रिलेट करके भी देख सकते हो। ये जो एलिवेटेड स्टोन प्लेटफॉर्म है ना, इसे हम लोग जगती कहते हैं। नगर स्टाइल के टेम्पल वॉल्स को कार्विंग्स और स्कल्पचर से अच्छी तरह से डेकोरेट किया जाता है। टेम्पल्स के एंट्रेंस को भी आप लोग देखोगे कि गॉड्स और गॉडेसेस या फिर फ्लोरल, कुछ ज्योमेट्रिक डिजाइंस, इन सभी से मिला के बहुत ज्यादा एक्सटेंसिवली डेकोरेट किया जाता है। नगर स्टाइल और द्रविड़ स्टाइल के टेम्पल्स जिसे हम आगे देखेंगे, उनके बीच में एक मेजर डिफरेंस ये है कि नगर स्टाइल में आपको कहीं पर भी इलेबोरेटेड बाउंड्री वॉल्स नहीं दिखते हैं और ना ही कोई बहुत बड़ा गेटवेज दिखता है।
जब आप द्रविड़ स्टाइल की बात करेंगे तो वहां पर ये दोनों स्ट्रक्चर्स होंगे, इनकी बात अभी हम आगे करेंगे। नगर स्टाइल के टेम्पल्स में एक बात और गौर करने वाली है कि जहां अर्ली टेम्पल्स में केवल एक ही शिखर होते थे, बाद में नगर टाइप ऑफ टेम्पल्स में एक से ज्यादा शिखर होने लगे। फिर ऐसा लगता था कि ये एक माउंटेन नहीं बल्कि पूरा माउंटेन रेंज है यहाँ पर। बाद में इन्हीं शिखर्स के बेसिस पर हम लोग नगर स्टाइल ऑफ टेम्पल के कई सारे सब स्कूल्स को भी देखते हैं, जैसे कि Chandela schools, Odisha schools, Vallabhi schools, इन सब का भी एग्जिस्टेंस धीरे-धीरे आया। इनके बारे में भी एक एक करके समझेंगे अभी। लेकिन इसी नगर स्कूल के अंदर एक डिस्टिंक्टली मेजर स्टाइल है जिसको हम लोग वल्लभी स्कूल बोलते हैं। इस स्टाइल के टेम्पल्स की रूफ आप लोग देखोगे ना तो रेक्टेंगुलर शेप के होते हैं। नॉर्थ इंडिया में लोकेटेड बहुत सारे टेम्पल्स जैसे कि Chandi temple, Chandika temple, Kalika temple, सब इसी स्टाइल में बने हुए हैं। तो यहां पर अभी हमने Nagara style of TempleArchitecture देख लिया, तो एक बार फटाफट से Dravid school of TempleArchitecture को भी देख लेते हैं जो कि साउथ में सिचुएटेड है, और फिर हम लोग सारे सब स्कूल्स को एक साथ पढ़ने की कोशिश करेंगे। Dravid school of TempleArchitecture, जिस तरह से नदर्न इंडिया के TempleArchitecture को Nagara style of TempleArchitecture कहते हैं, उसी प्रकार सदर्न इंडिया के टेम्पल्स को हम लोग Dravid style of TempleArchitecture कहते हैं। द्रविड़ स्कूल ऑफ टेम्पल्स का प्लान लेआउट हेक्सागोनल या ऑक्टागोनल होते हैं। इस स्कूल के टेम्पल्स की एक खास बात यह होती है कि इनके बाउंड्रीज जो आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये बाउंड्रीज बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव होते हैं और इन्हीं बाउंड्रीज पर, एंट्री पर ही बिल्कुल एक बहुत बड़ा सा गेट होता है जिसको हम लोग गोपुरम कहते हैं। इस गोपुरम की हाइट अपने नगर टेम्पल्स वाले के कंपैरिजन में देखें तो वो तो बहुत छोटा था, ये तो बहुत बड़े होते हैं। और इवन आप ये भी देख सकते हैं कि कई सारे टेम्पल्स में इन गोपुरम की हाइट मेन श्राइन में जो आपका विमान होता है ना, उसके हाइट से भी 3 से 4 गुना ज्यादा होता है। इसके अलावा नॉर्थ एंड साउथ के टेम्पल्स में एक और मेजर डिफरेंस देखने को मिल सकता है, जहां हम लोग नॉर्थ में जितने भी टेम्पल्स के गर्भगृह देखते थे उनके एंट्रेंस पर, उनके गेट पर आप लोग देखोगे, गेट मतलब गर्भगृह का एंट्रेंस गेट पर आपको यक्ष, यक्षिणी या फिर मिथुनास या फिर रिवर गॉडेसेस के स्कल्पचर मिलते हैं। लेकिन वहीं अगर साउथ के टेम्पल्स के गर्भगृह में आप एंटर करोगे तो उसके गेट पर आपको द्वारपाल का स्कल्पचर देखने को मिलेगा। बहुत कॉमन है ये। Dravid school of TempleArchitecture में एक और बहुत खास बात है कि आपको इसके टेम्पल कॉम्प्लेक्स के अंदर या फिर टेम्पल कंपाउंड के अंदर ही आपको एक वाटर बॉडी जरूर से मिलेगी। ये शायद आपको नॉर्थ इंडिया के Nagara style of TempleArchitecture में नहीं मिलेगा, लेकिन ये यहाँ का एक एक्सक्लूसिव फीचर है। चोलास द्वारा बनाए गए टेम्पल्स जैसे कि बृहदेश्वर टेम्पल, मीनाक्षी टेम्पल और कम पहाड़ेश्वरार टेम्पल इसी स्टाइल के बनाए गए हैं। आप लोगों ने बृहदेश्वर टेम्पल का नाम बहुत सुना होगा, तो आइए इसके बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आपको बताता हूँ।
इसका नाम सबसे पहले राजा राजेश्वर टेम्पल था। बृहदेश्वर टेम्पल का नाम एक्चुअल में मराठाओं ने दिया था। इस टेम्पल का construction the great Chola ruler Raja Raja Chola ने करवाया था और ऐसा बताया जाता है कि इसको कंस्ट्रक्ट करने में तेरह हजार टन से भी ज्यादा ग्रेनाइट स्टोन्स का यूज किया गया है। हिस्टोरिकल एविडेंसेस से ये बात तो बिल्कुल साफ है कि Dravid school of TempleArchitecture को डेवलप करने में चोला डायनेस्टी और पल्लवा डायनेस्टी का काफी क्रूशियल रोल रहा है। महाबलीपुरम का फेमस शोर टेम्पल हो या फिर कांचीपुरम का कैलाशनाथ टेम्पल, ये दोनों ही टेम्पल पल्लवास द्वारा इसी स्ट्रक्चर पे बनाए गए हैं। Vesara school of TempleArchitecture, जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया कि नगर और द्रविड़ के अलावा एक TempleArchitecture का थर्ड स्कूल है Vesara school of TempleArchitecture, जो कि दोनों स्कूल्स का हाइब्रिड फॉर्म है और इस स्कूल के टेम्पल्स मेनली सेंट्रल और डेक्कन इंडिया में पाए जाते हैं और आप इसीलिए इनका वो हाइब्रिड नेचर भी बहुत आसानी से समझ सकते हैं। बादामी के चालुक्यास, राष्ट्रकूटा और होयसला डायनेस्टी द्वारा बनाए गए ज्यादातर टेम्पल्स इसी स्टाइल में बनाए गए। बेलूर, हलेबिडु और सोमनाथपुर में लोकेटेड ये होयसला टेम्पल्स जो हैं वो इसी स्टाइल के प्राइम एग्जाम्पल्स हैं। इस स्कूल के फीचर्स की बात करें तो यहाँ के टेम्पल वॉल पर स्कल्पचर और पेंटिंग के ऑर्नामेंटल वर्क देखे जा सकते हैं। वेसरा स्टाइल में ये शिखर को मॉडिफाई करके थोड़ा छोटा तो बनाया गया, लेकिन इसको और भी ज्यादा डेकोरेटेड कर दिया गया। इस तरह के टेम्पल को यूजुअली नॉन रेज्ड प्लेटफॉर्म पर बिल्ड किया जाता है, जिसका बेस स्टार शेप होता है। Kailashnath temple, Ellora temple, Chennakeshava temple, Virupaksha temple और लडखान टेम्पल इस स्कूल्स के मेजर पॉपुलर टेम्पल्स हैं। अब बात अगर वेसरा स्कूल की हो रही है तो यहाँ पर चालुक्यन स्टाइल को मेंशन कैसे ना किया जाए भला। जी हाँ, चालुक्यन किंग्स का Vesara school of TempleArchitecture को डेवलप करने में बहुत बड़ा रोल रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिफ्थ और सेवेंथ सेंचुरी के बीच में ये डेक्कन में चालुक्यास का रूल हुआ करता था, जिन्हें चालुक्यास ऑफ बादामी भी कहते थे। बाद में चालुक्यन किंग्स द्वारा ऐहोल, बादामी और पट्टडकल में कई सारे वेसरा स्टाइल के टेम्पल्स का कंस्ट्रक्शन करवाया गया। इन टेम्पल्स के कंस्ट्रक्शन में मोस्टली सैंड स्टोन्स का यूज किया गया। चालुक्यन किंग्स द्वारा बनाए गए इन टेम्पल्स में से लडखान टेम्पल जो है वो सबसे अर्लीस्ट माना जाता है। दोस्तों, यहाँ आपको बता दें कि TempleArchitecture को केवल आर्किटेक्चरल स्टाइल ही नहीं बल्कि रीजनल स्टाइल्स के बेसिस पर भी क्लासिफाई किया गया है। आइए देखते हैं ऐसे कुछ major regional temples architecture schools को।
रीजनल टेम्पल आर्किटेक्चरल स्कूल्स। इसमें सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Chandela school of temple architecture के बारे में। चंडेलास का ओरिजिन यहाँ टेंथ से इलेवेंथ सेंचुरी के बीच में, ये जो ट्राई जंक्शन बनता है ना हमारा यूपी, राजस्थान और मध्य प्रदेश का, यहाँ पर हुआ था। और ये उस समय के one of the great builders में काउंट होते थे। मध्य प्रदेश के खजुराहो में लोकेटेड टेम्पल कॉम्प्लेक्स चंडेलास द्वारा ही बनाए गए हैं और जिसे आज हम लोग यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज का स्टेटस भी दे चुके हैं। चंडेलास द्वारा बनाए गए खजुराहो टेम्पल्स वर्ल्ड की ग्रेटेस्ट आर्टिस्टिक वंडर्स में से एक है। चंडेलास ने टेम्पल्स बिल्ड करने के लिए सैंडस्टोन का यूज किया और इसके द्वारा बनाए गए टेम्पल्स में नगर और द्रविड़ दोनों स्टाइल के फीचर्स नजर आते हैं। चंडेला स्कूल्स ऑफ टेम्पल्स की सबसे रिमार्केबल फीचर है टेम्पल्स के वॉल पर किया गया rich sculpture artistic work. Khajuraho temples को अगर आपने कभी ध्यान से देखा होगा तो यहाँ पर बहुत सारे आपको इरोटिक पोजेस मिलते हैं जो कि इन टेम्पल के वॉल्स पर कार्व किए गए हैं। तो ये सारे मिथुनास हैं जिनके बारे में अभी हम कुछ देर पहले वीडियो में चर्चा कर रहे थे। अगर खजुराहो टेम्पल्स के इस पूरे कॉम्प्लेक्स की बात की जाए तो कुछ मेजर टेम्पल्स के नाम जैसे कि लक्ष्मण टेम्पल, चौसठ योगिनी टेम्पल्स इसी खजुराहो कॉम्प्लेक्स का ही पार्ट है। फिर इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो ओडिशा में Odisha school of temple architecture, ये रीजनल TempleArchitecture का ऐसा दूसरा पार्ट बोल सकते हैं। ओडिशा और इसके नेबरिंग स्टेट्स में लोकेटेड जितने भी टेम्पल्स हैं वो मेजॉरिटी ऑफ द टाइम इसी स्टाइल में बनाए गए हैं। इसे हम लोग famously Kalinga school of temple architecture भी कहते हैं। पुरी का जगन्नाथ टेम्पल और कोणार्क का सन टेम्पल इसी स्कूल के स्टाइल पर बनाया गया है। कलिंगा स्टाइल को इवॉल्व करने में ईस्ट गंगा डायनेस्टी ने सिग्निफिकेंट रोल प्ले किया है। Kalinga schools of temple architecture को नागर स्टाइल का एक सब स्कूल भी माना जाता है। इस टाइप के टेम्पल्स के वॉल पर ना हमें डीटीज, कुछ सेलेस्टियल फिगर्स और ज्योमेट्रिक फिगर्स, जिसको हम लोग ज्योमेट्रिक मोटिव्स बोलते हैं, उसको बहुत बड़े पैमाने पर पोर्ट्रे किया गया है। इसके ऊपर आप थोड़ा सा और नॉर्थ में जाएंगे, मतलब हिमालयन साइड में जब आप आगे बढ़ेंगे तो यहां पर आपको बिल्कुल एक distinct form of temple architecture मिलेगा, जिसे हम लोग hills school of temple architecture कहते हैं। इन टेम्पल्स को आप लोग हिमालयन रीजन के कुमाऊं वाले रीजन में, गढ़वाल, हिमाचल प्रदेश और कश्मीर वाले इस हिस्से में आप देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो कश्मीर वाला एरिया है वो गंधार इस साइड से काफी नजदीक होने के कारण यहाँ के टेम्पल्स पर गंधारा आर्ट का स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस देखा जा सकता है। कश्मीर में ही लोकेटेड ये पंद्रथान टेम्पल जो है इस स्कूल का सबसे वेल नोन टेम्पल इसे हम कह सकते हैं, जिसे एट्थ से नाइन्थ सेंचुरी में बनाया गया और इसे लॉर्ड शिवा को डेडिकेट किया गया है। यहाँ के जो टेम्पल्स हैं ना, अगर आप इसको कंपेयर करो पोस्ट गुप्ता पीरियड के टेम्पल से, तो ये बिल्कुल उनसे डिफरेंट है। कैसे?
इनके वॉल्स पर कार्विंग्स की अगर बात करोगे तो बहुत ही मॉडरेट है, मतलब ना के बराबर है। आपको यहाँ पर फ्लैट वॉल्स भी देखने को मिलेंगे कई जगह, तो इनको बहुत कम डेकोरेट किया गया है। इसी तरह कुमाऊं के नज़दीक लोकेटेड ये जागेश्वर टेम्पल है। इस स्कूल का एक ये अच्छा एग्जाम्पल हो सकता है। आप यहाँ पर भी इन फीचर्स को बहुत डिस्टिंक्टली देख सकते हैं। दोस्तों, इन तीनों के अलावा भी कई सारे ऐसे छोटे-छोटे regional temple architecture styles India में अलग-अलग पार्ट्स में आपको देखने को मिल सकते हैं, लेकिन बस आपको ये ध्यान रखना है कि इनका इन्फ्लुएंस बहुत ही लिमिटेड है। TempleArchitecture इंडिया के रिच आर्ट और कल्चरल हेरिटेज का एक सिग्निफिकेंट पार्ट है, जिसके बिना शायद इंडिया के आर्ट और कल्चरल हिस्ट्री को हम अधूरा बोल सकते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं आपसे ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस में। तब तक के लिए जय हिंद।